हेलो दोस्तों, सर्दियां आ गई हैं। ठंड के मौसम में त्वचा और बालों के स्वास्थ्य को बरकरार रखने के लिए कई बदलावों की आवश्यकता होती है। अक्सर सर्दियों के दौरान scalp शुष्क होने के साथ खुजली और रूसी या dandruff की समस्याएं होने लगती हैं। dandruff एक और आम समस्या है जो सर्दियों के दौरान अक्सर शर्मिंदगी का कारण बनती है। सर्दियों में scalp अत्यधिक शुष्क होने के कारण इससे संबंधित कई समस्याओं में योगदान करती है। इससे आपके बाल भी रूखे और शुष्क हो सकते हैं। सर्दी में होने वाली इन समस्याओं से बचने के लिए आपको अपनी scalp में सही नमी प्रदान करनी चाहिए। यदि आप भी सर्दियों के मौसम की शुरुआत के साथ बालों और scalp की प्रमुख समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो कुछ घरेलू उपचार हैं जो इन समस्याओं से स्वाभाविक रूप से लड़ने में आपकी मदद कर सकते हैं। ये उपाय आपको खुजली वाली scalp का इलाज करने में मदद करेंगे और scalp में नमी बरकरार रखने के साथ रूसी को दूर करेंगे। सबसे पहला उपाय है एलोवेरा। एलोवेरा आपको कई सौंदर्य समस्याओं का समाधान दे सकता है। बालों से लेकर त्वचा तक ये कई समस्याओं का वन स्टॉप समाधान है। ये आपकी scalp से सूखेपन को कम करने में आपकी मदद कर सकता है। आपकी scalp पर ताज़ा एलोवेरा जेल लगाएं और इसे कुछ समय के लिए रखें। बाद में अपने बालों को हमेशा की तरह धो लें। आप एलोवेरा जेल को अपने बालों में भी लगा सकती हैं। दूसरा समाधान है दही। दही भी आपके scalp के लिए एक अद्भुत उपाय है। आपको बस इतना करना है कि कुछ दही लें और इसे अपने scalp पर लगाएं और कुछ समय तक लगा रहने दें। बाद में अपने बालों को धो लें। दही आपको dandruff से लड़ने में भी मदद करेगा। आप दही के साथ थोड़ा तेल भी मिला सकते हैं और बेहतर लाभ के लिए इसे लगा सकते हैं। चाय के पेड़ का तेल यानी कि टी ट्री ऑयल, ये भी आपकी शुष्क scalp से लड़ने में आपकी मदद करता है। आप अपने scalp पर चाय के पेड़ के तेल की कुछ बूंदें लगा सकते हैं और अच्छी तरह से मालिश कर सकते हैं। एक तेल के साथ टी ट्री ऑयल में नारियल तेल मिला सकते हैं। दोनों को मिलाने के बाद इसे ठीक से लगाएं और रात भर छोड़ दें। अगले दिन अपने बालों को धो लें। एप्पल साइडर विनेगर यानी सेब का सिरका। खुजली वाली scalp से राहत पाने के लिए आप एप्पल साइडर विनेगर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एप्पल साइडर विनेगर को एक बड़े चम्मच से एक चम्मच लें और इसे चार बड़े चम्मच पानी के साथ मिलाएं। रुई की मदद से इसे अपने scalp पर लगाएं और लगभग एक घंटे के लिए छोड़ दें। बाद में किसी माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को धो लें। सबसे लास्ट और सबसे आसान उपाय, नारियल का तेल। नारियल का तेल आपके बालों और scalp के स्वास्थ्य के लिए अद्भुत है। ये किसी भी संक्रमण और रूसी की संभावना को कम कर सकता है। अपने बालों को धोने से एक रात पहले कुछ नारियल तेल की मालिश करें। आप थोड़े से नारियल को गर्म करके इससे मालिश भी कर सकते हैं। एलोवेरा आपको dandruff से भी राहत दिलाएगा। हफ्ते में कम से कम दो बार दही के इस्तेमाल से आपको dandruff से छुटकारा मिलेगा।